हाई प्रिबन आएए आज की इस वीडियो में समझेंगे कि ठोस पदार्थ की आकिरती और आईतन निश्चित क्यों होते हैं यानि कि शेप और उसके आयतन और उसके वोल्यूम निश्चित होते हैं यानि कि फिक्ष्ड होते हैं क्योंकि ठोस्पदार्थों के कन यानि कि पार्टिकल एक दूसरे के क्या होते हैं नजदिक होते हैं यानि कि बहुत ही एक दूसरे के दूसरे से एटेच में होते हैं ठीक है और और ना दूर ही जाते हैं ऐसलिए अता ता या फिर इसलिए थोसत दारत की आकिरती कायम रहती है यानि कि वह बरकरार रहती है और इसी कारण उसका आयतन भी इस्थिर रहता है यानि तो आजके इस वीडियो में इतना लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को शेर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए इतना है इसो थैंक यू